नमस्कार दोस्तों आपका हमारे इस यूच्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है आज जो कहानी हम आपके लेकर आए हैं उसको लिखा है लेकी काम रिदुला सिनहाची ने और कहानी का नाम है बे नाम रिष्टा तो आईए सुनते हैं कहानी बे नाम रिष्टा चित्रजी इंविटेशन कार्ट के साथ हाथ से लिखे मनुहार पत्र के हर अक्षर को अपनी नजरों से आगती उनमें अंतर नहित भावों को सहलाने लगी कई बार पढ़े पत्र सोचा विवा में खटे लोग पूछेंगे मैं कौन हूँ क्या रिष्टा है मेरा शालिक राम जी से क्या जवाब दूगी मैं और क्या जवाब देंगे शालिक राम जी दोनों के बीच बने संबंध को मैंने कभी मानस पर उतारा भी नहीं नाम देना तो दूर की बात थी बार बार पटकारने के बात भी वो अंचान अबूल और बिनाम रिष्टा चित्रा जी को चाना पहचाना और बेहद आत्मे लगने लगा था कभी कभी उसकी बड़े भोले पन से भहबीत अवश्य हो जाती थी वो और तब उस रिष्टे के नामकरन के लिए मानो अपने शब्द भंडार में एकटे हजारों शब्दों को खंगाल चाती नहीं मिला था नाम और चम नाम ही नहीं मिला तो पुकारीं कैसे इसलिए सच तो यही था कि उन्होंने कभी उस रिष्टे को आवाज ही नहीं दी रिष्टे के चन्म और अपनी जिन्दगी के रुट जाने के समय पर भी नहीं जिन्दगी के पुना चालित होकर उसकी भाग तोड में भी नहीं शालिक राम जी को कभी याद नहीं किया उन्होंने शालिक राम जी नहीं बेनाम रिष्टे को याद रखने की पहल की थी बहुत सोच विचार करने के बाद चित्रा जी ने भोबाल जाना तै कर लिया बहुत दूर जाना था बस और फिर ट्रेन की आत्रा वो भी कर्मी में शालिक राम जी ने फोन पर विश्वास दिलाया था आपको कोई दिक्कत नहीं होगी महमानों को ठहराने की विबस्ता करते समय भी हमने मौसम का ध्यान रखा है मैं समझता हूँ हमारे महमानों को कोई कश्ट नहीं होगा और आप तो खास महवान है चित्रा जी कुछ नहीं बूरी उन्होंने जब जाने का निश्चे ही कर लिया था तो कश्ट और आराम का क्या शिमला बस टेंट पर वार्वो बस में बैट गई थी वो मोबाईल की घंटी बजी शारिक राम जी का फोन था उन्होंने कहा आपकी बस के दिल्ली बस अड़े पर रुकते ही हमारा एक आदमी मिलेगा उसका नाम राकेश है उसके पास आपकी रेल टिकेट होगी चित्रा जी ने कुछ नहीं कहा इतना भी नहीं कि मैंने टिकेट ले रखी है और वैसा ही हुआ उनकी बस के रुकते ही एक वैक्ती अंदर घुसा उसकी खुजी नजर ने चित्रा जी को बहचान लिया उनकी अटैची नीचे उतार कर बोला आपके पास यदि कोई टिकेट है तो मुझे दे दीजिए मैं उसे कैंसल करवा दूँ एसी सेकिंड क्लास की एटिकेट रख लीची ट्रेन शामको निजामुदीन स्टेशन से जाती है मैं आपको लेने आ जाऊंगा मैं भी आपके साथ चल रहा हूँ चित्रा जी ने उस वैक्ती को स्लीपर क्लास की टिकेट निकाल कर दे दी वे थ्री विलहर में बैटकर गोल मा के दिस्तिक अपनी पर सहीली के पॉर्टर में चली दे शामको सब कुछ वैसे ही घटा जैसे राकेश ने बताया था सुबह सुबह गाड़ी के मुपाल जंक्शन पर रुपते ही एक नौजवान उनकी सीट तक आ गया उनके पैर शुकर बोला मैं दीपक हूँ मेरी पिता का नाम शालिक राम कश्यप है चित्रजी ने खुश रहने का आशिरवात दिया और उसके पीचे चलबड़ी गाड़ी आगे बढ़ रही थी रोट पर भीड के कारण कभी कभी उसका हौन बच्टा अंदर पूरी शान्ती बनी रही कोई कुछ नहीं बोला चित्रजी उस नौ जवान से बाते करना चाहती थी पर शुरुवात कैसे करें उस घर के आबादी, संसकार और सिथियां कुछ भी तो नहीं जानती थी वो वो पाल शहर के बारे में पूछने ही जा रहीं थी दीपक बोल पड़ा मैं आपको आंटी कहूं तो आंटी बारात आज शाम को आ रही है लोकल बारात है इसलिए समय से ही आ जाएगी मैंने सुना कि आप कल ही लोट रही है आपके पास समय बहुत कम है पिताजी ने कहा है कि आप भुपाल शहर पहली बार आ रही है इसलिए भुपाल भी तो देखना जाहेंगी बड़ा सुन्दर शहर है हमारा आप चल्दी से त्यार हो जाएं आपको मेरा मौसेरा भाई घुमाने ले जाएगा ठीक है इतना ही बोल पाई जितराजी मन तो उस वेक्ति के प्रती आभार प्रकट करने को बनाया था उनकी इतने चिंता करने वाले नौजवान को शाबाशी भी दी जा सकती थी पर वे कुछ नहीं बोली देपक बोला मेरी पिताजी आपकी बहुत प्रिशंसा करते हैं आंटी कहते हैं आप साक्षा देवी की अफ़तार है पर पता नहीं क्यूं ना आप ही कभी भुपाल आई और ना हमीशिमला बुलाया कुछ दीर पहले ही आपके बारे में बताया था पिताजी ने आपसे मिनने की चाहत बना पाई इसलिए कई काम छोड़कर खुद स्टेशन आ गया मैं चितर जी कुछ बोलने के लिए जीवा पर शब्द सजाने लगी कि ट्राइवर ने गाड़ी में ब्रेक लगा दिया गाड़ी किसी गेस्ट हाउस के सामने रुकी गाड़ी से उनका सामान निकाल कर दीपक आगे बढ़ा और वो पीछे पीछे उन्हें अंदर तक पहुचा कर बोला आंटी आप यहां नहाद होले नाश्ता घर पर ही करना है फिर आप भुपाल दर्शन के लिए निकलेंगी दोबहर का भोजन भी घर पर ही है भोजन के बाद फिर यहां आराम करियेगा और शाम को तो शादी है ही चित्रा जी कुछ नहीं बोली दीपक के कमरे से निकलने पर जरूर उसके पीछे गई आंखों के बहुंस से उसकी काया उजल हो जाने पर पीछे लौट कमरे की कुंडी बंद कर पिस्तर पर बैठ गई सोचने लगी दीपक कितना लायक लड़का है उन्नीस बीस वर्ष का होगा इतना जिम्मेदार और पित्रे भक्त समाज नहा की परिशान है कि युवा पीडी बिगड गई है मेरे साथ थोड़ी देर गुजार कर इस युवा ने मेरे मन में जगह बना ली है पर श्रे तो इसकी पिता को ही जाता है शालिक राम जी को उनका ध्यान आते ही चित्रा जी उट बैठी अपना ध्यान बढ़ाने के लिए तयार होने लगी चित्रा जी के नहा धोकर तयार होते ही नरेश आ गया था उन्हें नाश्ते के लिए ले जाते हुए पुछा आप दिपक की बुवा जी है उसकी दो भुवाओं से तो मिल चुका हूँ मैं आप से पहली बार मिला हूँ दिपक का फ्रेंट हूँ मैं शाली ग्रामची शिगरता से गेट पर पहुँचे उन्होंने चित्रा जी का अभिवादन किया नरेश ने कहा घुमालाया अंटी को भोबाल में इन्हें तिनो ताल बहुत अच्छे लगे अंकल नरेश इतना नहीं कहता तो शायद चित्रा जी सामने खड़े वैक्ती को पहचान भी नहीं पाती कुछ दरक गया था चित्रा जी के अंदर उन्होंने अपने को संभाला हाज चोड़कर उनके अभिवादन का उत्तर देते वे चहरे पर भी मुस्कान थी नाश्टे का इंतिजाम फ्लाट के बाहर वाले हिस्से में किया गया था कुछ लोग नाश्टा समाप्त कर चुके थे कुछ का जारी था, कुछ आने वाले थे शाली ग्राम जी को चित्रा जी को लेकर नाश्टे के स्थान पर पहुंशने में केवल दो ही मिनट लगे होंगे पर वहाँ उपस्तित नाश्टा कर रहे महमानों की प्लेट में पड़े स्वादिश्ट वेंजनों में मानो एक विशेश वेंजन आठक का ये कौन है? प्रश्न पसरा इनने तो पहले कभी ने देखा स्वाद लेने लगे लोग आपस में प्रश्नों का आदान प्रदान हो रहा था उत्तर किसी के पास भी नहीं था शालिग राम जी की पतनी माला भी आ गई रिष्टेदारों से नाश्टे का स्वाद पूछती कुछ और लेने का आख रह करती आगे बढ़ रही थी वो किसी ने पूछी लिया वे कौन है? कोटा की साड़ी में वो सुन्दर सी महिला माला ने इधर उधर आखे दोड़ाई दूसरी ने स्वर दापकर ही कहा वही जो शालिग राम जी की साथ है उन्हें शालिग राम जी ने खुद अपने हाथों से प्लेट लगा कर दी है देखी ठीकी तो कहा था सबने माला ने भी यही देखा चाय का प्याला लिये खड़े थे शालिग राम जी सौम में आकरिती लगभग उसी की हम उम्र बड़े सलिके से नाश्टा कर रही कौन है ये महिला शालिग राम जी ने तो कभी इसका जिक्र नहीं किया इंविटिशन भीजने बाले लिस्ट भी मालाने पड़ी थी किसी अंजान महिला का नाम तो नहीं था उसमें फिर कौन है ये प्रशन तो अनिक थे पर वो अफसर नहीं था कि पती से प्रशन पूछे जाए जबकि अधिकांश महमानों की बीच यही प्रशन बॉल की भाती दिन भर उचलता उसकी पाली में भी आता रहा रेती रिवाज और रस्म अदाईगी में सब एक दूसरे से पुछते रहे दो पहर की लंच की समय भी चित्रा जी आ गई थी शाली ग्राम जी की एक साली उनके पास गई पूछा आप कहां से आई हैं? दूसरा प्रशन पूछने ही वाली थी आप मेरे जीजा जी को कैसे जानती है? इस बीच स्वैम जीजा जी उपस्तित हो गए थे उन्होंने अपनी साली को किसी और विशेश महमान की खातिरदारी में लगा दिया था गेस्ट हाउस में आराम करते वे चित्रा जी का मन कई मसलों में उलच कया था बहुत दिनों बाद पचीस वर्ष पूर्फ खटी घटना का संपूर्ण द्रिश्य नसरों के सामने रूर हो गया कितनी बातें यादाती है तस्वीरें से बन जाती है मैं कैसे नहें भूलू कितनी बातें कहने की है होटों पर जो सहमी सी है एक रोज ने सुन लो क्यों ऐसे गुमिल सुन हो क्यों तूरी हो न पाई दासते किसी आई है से दूरिया शिमला से गाड़ी में पती पत्नी और दोनों बच्चों का कुलू मनाली के लिए प्रस्थान थोड़ी दूरी पर जाते ही गाली का गड़े में गिरना पती के सिर में चोट आना उनका होश नहीं लोटना डॉक्टर से बात चीत बेहाल बेहोश चित्रा जी की सामने डॉक्टर की एक मांग मांग पर शिग्रता से विचार करने का आगर है अकेली खड़ी चित्रा जी दो नन्ने बच्चे मां से चिपके अपना पराया कोई साथ ना था निरने लेना था चित्रा जी को सब कुछ चला गया था उनका जो बचा था उसकी मांग थी चित्रा जी ने वो वस्तु देना स्विकार कर लिया जो उनकी थी उन यादों को नजर के सामने से हटा दिया था शुप शुप का अफसर था जो बीत गई वो बात गई कविता वो किलास में बढ़ाती आई है जिस लड़की का विवा है उसके लिए शुप सोचना है अफसर और समय की यही मांग थी बारा दरवाजी लगी स्वागत में घड़े इस्त्री पुरुष तिर्ची नजरों से चित्रा जी के और अवश्य देखते रहे प्रशन वही कौन है ये क्या रिष्टा है शारिक रामजी से शारिक रामजी ने द्वार पर ही अपने संधी से चित्रा जी का परेचे कराया था उनकी दो सालियां अपने पतियों के साथ वहीं खड़ी थी उनका परेचे नहीं करवाया था और ये खबर उस भीड भरे इस्थल पर भी आसानी से यात्रा कर गई सबको मिल गई ये खबर बराती और घराती के भोचन करने के बाद विवा के रस्म पूरे किये जाने लगे शाली ग्राम जी को पंडिची द्वारा मंडप पर करन्याधान के लिए बुलाया गया मंडप पर बैठने के पूर्व उन्होंने चारों और निगाएं घुमाई उनकी दृष्टी के सम्मुक वो चहरा नहीं आया जिसकी उन्हें खोच थी उनकी आसपास मंडप पर बैठी उनकी बहनों और सालियों ने भाप लिया था दो तीन एक साथ बोल पड़ी वहाँ है आपकी महमान देखा माला ने भी मानुख खीच कर बोली अब बैठ चाहिए मंचित लगाकर कन्या द्यान करिए इसी काम के लिए महमान और सारा इंतिजाम है बैठिये शालिक राम जी ने उची आवास में कहा चित्रा जी आप इधर आईए मंडप पर बैठिये मेरी बेठी को आपका विशिश आशिरवात चाहिए चित्रा जी अंदर से हिल गई और उपर से उपस्तित चनों की निगाहों के तीरों से बिंद गई वो परिशान तू थी ही अपने स्थान पर खड़ी उकर बोली आप लोग शुब कारे के लिए वहों पस्तित हुए है बेठी का कन्यादान करिए मुझे यहीं बैठना है मैं विद्वा हूँ मेरा सुहाग नहीं है समाज ऐसी महिला को किसी सौभागे अकांशनी को सुहाग देने की मनाही करता है मैं दिल से आपकी बेठी का शुब चाहती हूँ इसलिए दूर बैठी हूँ आप अपना पुनीत काम पूरा करें मेरी चिंता छोड़ दे विबैठ गई मैं नहीं मानता ऐसे समाज की विधान को मेरे परिवार के लिए मेरी बेठी के लिए आप से बढ़कर कोई शुब नहीं हो सकता आपकी किरपा के बिना तो ना मैं होता और ना ही मेरी बेठी आईए आप मेरी प्रार्थना मानकर मेरी बेठी का कन्यादान करिए फिर तो पंडित जी भी परिशान हो गए बोले शालिक राम जी आपकी महमान महिला ठीक कह रही है आप कन्यादान करिए अपनी पतनी को साथ बिठाईए, मंड़प पर बैठी सभी महिलाएं स्वागन ही है शालिक राम जी बिफर पड़े आप सब आज सुभा से चित्रा जी का परीचे जानने के लिए परिशान है न आपके बीच तरह तरह की अटकले लग रही है कारे विवस्ता में भी मैं आपके प्रशनों के बाणों से बिंदता रहा जब तक मैं उनका परीचे ना दे दूँ आप सबों का ध्यान भी विवा के रस्म रिवाजों पर केंद्रित नहीं होगा तो सुनिए और जो कुछ शालिक राम जी ने सुनाया सुनकर वहां बैठे उपस्तित लोगों के प्रशन तो चुके ही वे सब चित्राजी के प्रती नत्मस्तक हो गए वे अवाग रह गए 25 वर्ष पूर्व एक दुरगटना में चित्राजी के पते खायल हो गए उनके मस्तिष्ट ने काम करना बंद कर दिया था जिस हॉस्पिटल में उन्हें लाया गया उसी के एक कमरे में मैं ओपरेशन बैट पर लेटा था मेरे दिल ने काम करना बंद कर दिया था डॉक्टर्स ने निर्ने लिया था किसी का धड़कता दिल मिलने पर हार्ट ट्रांस्प्लांट हो सकता है आख दान, किटनी दान जैसे अंग दान की बात तो सुनी कई थी दे दान भी होने लगा था पर रिदे दान तो तबी हो जब वो धड़कता हो और जब तक दिल धड़कता है आदमी जिन्दा है भला चीवित का रिदे कोई क्यों धान करे चितरा जी के पती का दिल धड़क रहा था मस्तिक्ष ने कारे करना बंद कर दिया था डॉक्टर शर्मा ने इनसे अनुरोध किया आख पे पती को अभ़म नहीं बचा सकते पर आपकी सहमती हो तो इनका दिल किसी और के शरीर में ट्रानस्प्रांट किया जा सकता है वो जिन्दा हो सकता है सुझाव सुनकर चितरा ची पर क्या बीति मुझे नहीं मालूम और किसी ने जानने की कोशिश भी की कि नहीं मालूम नहीं चितरा जी ने अनुमती दे दी थी मेरा दिल पिछले पचीस वर्षों से धड़क रहा है, ये मेरा नहीं, इनके पती का दिल है। पर पिछले पचीस वर्षों में इन्होंने एक बार भी एहसान नहीं चताया। इन्होंने तो मुझे तब भी नहीं जाना ना देखा था। मैंने भी नहीं, इन्होंने कभी मुझे ढूनने की कोशिश भी नहीं की, पर मैं बहुत बेचैन था, जीवन देने वाली की प्रती आभार भी नहीं प्रकट कर सका था मैं, दो वर्ष पहले उनके शेहन में गया, डॉक्टर शर्मा मिल गए, मेरा दो भागे कि इनसे तब भी नहीं हो सकी मेरी, डॉक्टर शर्मा से इनका मुबाइल नंबर मिल गया, फोन पर ही मैंने इनने अपना परिचे दिया, मनुहार पत्र भेजा, और फिर निमंत्रन, बहुत आगरे करने पर ये मेरी बेटी के विवा पर आई है, मैंने भी इनको आज सुबा ही पहली बार दे की रस्म की समय तो सबकी आँखे भरती है, शाली ग्राम जी ने तो कन्यादान की पहले ही उपस्तित सभी आँखों में पाने भर दिया, माला मंडप पर से उठी, सीधे चित्राजी की पास पहुंची, पैर छोकर आशीश लिये, और हाथ पकड़कर मंडप पर ले आई, बह क्रिष्टों से भरा था प्रांगन, पर सबसे उच्चा हो गया था शाली ग्राम जी और चित्राजी का रिष्टा, बेनाम था तो क्या? जो औरों को जीवन देता है, जीना उसका जीना है, जो औरों को जीवन देता है, जीना उसका जीना है, जो औरों को जीवन देता है, जीना उसका जीना है, जो औरों को जीवन देता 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 है बीका